दोस्तों, आज मैं एक डिफरेंट वीडियो लेकर आई हूँ, जिसमें मैं आपको बताऊंगी कि मैं अपना कुकिंग वीडियो कैसे शूट करती हूँ, कौन से मोबाइल कैमरे या किन चीज़ों का इस्तेमाल करती हूँ, वो सभी कुछ आपके साथ शेयर करूँगी, जिससे आप भी आसान तरीके से लॉन्ग टाइम तक एक क्वालिटी की वीडियो बना सकें और आपका भी चैनल जल्दी से जल्दी ग्रो करे। तो चलिए किचन में चलते हैं, जहां मैं वीडियो शूट करती हूँ। छत पे मेरा किचन है, दोपहर के लगभग 12 बज रहे हैं और ये है किचन के बाहर का सेटअप। वीडियो का कुछ पार्ट बाहर मैं डे लाइट में शूट करती हूँ और कुछ पार्ट जो गैस पर बनाना होता है उसे मैं किचन में। बाहर मैंने मेज रखा है, इस पर मैंने कुछ फ्लावर पॉट वगैरह रखे हैं। वीडियो शूट करने के बाद इनको कवर करके रख देती हूँ और जब शूट करना होता है तो ये कवर मैं यहाँ लगाती हूँ, जिससे प्रॉपर लाइट आए। तो अब मैं अपना ट्राइपॉड दिखाती हूँ। तो ये है मेरा छोटा सा ट्राइपॉड, ये मार्केट में 300 का मिल जाता है और इसी ट्राइपॉड से मैं पूरा वीडियो शूट करती हूँ। कुछ मैंने आर्टिफिशियल फ्लावर पॉट रखा है, इसे कॉर्नर में रखती हूँ। आपके पास कोई भी डेकोरेशन आइटम हो, जैसे फ्रूट बास्केट, फ्लावर पॉट वगैरह का इस्तेमाल करिएगा, इससे वीडियो की क्वालिटी इन्हेंस होती है। और देखिए, मैं मोबाइल से वीडियो शूट करती हूँ। तो सबसे पहले मैं मोबाइल लगाती हूँ और जो भी आपको बॉल रखना हो उसको बीच में रखिए। कैमरा ऑन करके लाइट सेट कर लीजिए। मैं यहाँ पर ओपन कैमरे से वीडियो बनाती हूँ, तो मैंने ओपन कैमरा ऑन किया है। पहले हाथ लगाकर लाइट सेट कर लेती हूँ, उसके बाद लॉक करके वीडियो ऑन करती हूँ। जैसे मैंने अभी कुछ दिन पहले अंगूर की लौंजी बनाई थी, तो देखिए मैं कैसे वीडियो शूट कर रही हूँ। डे लाइट में वीडियो की क्वालिटी बहुत अच्छी आती है। अगर आपका किचन अंदर है तो विंडो ओपन करके बनाइएगा, क्वालिटी अच्छी आएगी। और देखिए, जब मुझे वीडियो पास से लेना होता है तो ट्राइपॉड को मैं इस तरह से फैला लेती हूँ। इस तरह से ये ट्राइपॉड हर तरह से काम करता है। ऊपर से लेना हो तो ऊपर से ले लीजिए और बिल्कुल पास से दिखाना हो तो इस तरह से फैलाकर वीडियो शूट कर लीजिए। और देखिए, जैसे आप वीडियो बना रहे हैं, प्लेट के किनारे कुछ चीज़ें गिर गई हैं, उन्हें साफ करना है तो आप लगातार वीडियो मत बनाइए, पॉज करके बनाइए। इससे मोबाइल का स्पेस नहीं भरेगा और आपको वीडियो एडिट करना भी आसान हो जाएगा। और दोस्तों, सर्व करते समय वीडियो पास से लीजिएगा, जिससे देखकर ही खाने का मन करे। अब चलिए हम किचन में चलते हैं। तो ये है मेरा छोटा सा किचन। सबसे पहले लाइट ऑन कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने 3 लाइट लगवाई है, एक ट्यूब लाइट और 2 लीड बल्ब। जब वीडियो शूट करना होता है तो मैं तीनों लाइट जला लेती हूँ। ये तीनों लाइटें बैक साइड में है, फ्रंट में मेरा गैस चूल्हा। ये चूल्हा 30 साल पुराना मेरे सासू माँ के समय का है, थोड़ा जंग लग गया है, वीडियो में अच्छा दिखे तो किनारे के तरफ मैं वुडन प्लेट रखती हूँ और क्वालिटी अच्छा आए तो एक तरफ फ्लावर पॉट। और देखिए, स्लैब पर ही मैंने ट्राइपॉड रखा है।
इस तरह से मैं किचन के अंदर का वीडियो शूट करती हूँ। और देखिए, मैंने कोई रिंग लाइट वगैरह नहीं लगाई है। इस तरह से वीडियो बनाना आसान हो जाता है। बस ट्राइपॉड में मोबाइल लगाती हूँ और वीडियो शूट कर लेती हूँ। अब चलिए कुछ बर्तन दिखा देते हैं जो मैं अपने वीडियो में यूज करती हूँ। सर्विंग के लिए इस प्लेट का मैं सबसे ज़्यादा यूज करती हूँ। इसमें मैं कटिंग करती हूँ। अधिकतर मैंने वाइट प्लेट रखा है, एक प्लेट मैं ब्लैक रखी हूँ जिसमें मैं नाश्ता वगैरह सर्व करती हूँ। सब्जियों के लिए मैंने कुछ सर्विंग बॉल रखी है। ये सारी प्लेटें मेरे वीडियो में आपने देखा होगा, मैं अक्सर इन्हें यूज करती हूँ। वैसे तो वीडियो के लिए कोई भी बर्तन ले सकते हैं, पर इस तरह की कुछ प्लेटें ले लीजिएगा तो वीडियो देखने में अच्छा लगता है। और देखिए, कुकिंग के लिए मैं इस कढ़ाई का यूज करती हूँ। इसमें मैं सब्जी बनाती हूँ, फ्राई करती हूँ। ये फ्यूचुरा का नॉन स्टिक पैन है। ये पैन मेरे काफ़ी सारे वीडियो में आपने देखा होगा और एक पैन मैं ये इस्तेमाल करती हूँ। तो ये है मेरे बर्तन जो मैं अपने कुकिंग वीडियो में इस्तेमाल करती हूँ। किस मोबाइल से मैं वीडियो शूट करती हूँ ये भी मैं आपको बता देती हूँ। तो ये है मेरा मोबाइल। इस मोबाइल से मैं छः साल से वीडियो बना रही हूँ। ये मोबाइल मैंने 2018 में ली थी। 18,000 की मोबाइल है, मुझे काफ़ी महंगी लगी थी, लेकिन इस मोबाइल ने मेरी ज़िंदगी बदल दी। और ये मोबाइल है रियलमी एक्स। वैसे ये मोबाइल मार्केट में अवेलेबल नहीं है। अभी अभी मैंने वन प्लस की मोबाइल ली है, उससे मैं वीडियो शूट कर रही थी, क्योंकि ये मोबाइल ये वीडियो शूट करने के बाद ही इस जाली से नीचे गिर गई थी और इसका स्क्रीन टूट गया। इसका स्क्रीन मैंने चेंज करवा लिया है, लेकिन डुप्लीकेट है तो इसकी लाइट देखिए बहुत हल्की है, बैटरी भी डाउन हो जा रही है। तो मैं इसमें ओरिजिनल स्क्रीन लगवाऊंगी क्योंकि इस मोबाइल की क्वालिटी मुझे बहुत पसंद है। वीडियो में ओवर वॉइस के लिए मैं बोया माइक यूज करती हूँ। इस तरह से वीडियो बनाने के लिए आपको बहुत ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत नहीं है, बस एक ट्राइपॉड ले लीजिए, एक मोबाइल ले लीजिए और एक बोया माइक। इतने ही चीज़ों से मैंने डेढ़ मिलियन सब्सक्राइबर गेन किया है दोस्तों। जितना ही आसान तरीका अपनाएंगे उतना ही लॉन्ग टाइम तक आप वीडियो बना पाएंगे और जल्दी से जल्दी ग्रो करेंगे। तो बस ये रहा मेरा सेटअप। वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।